गाजेपुर के मर्दर थाना पुलिस को बड़ी कामियाबी हांत लगी। पुलिस ने लड़की के अपहरण के आरोपी को गुरुवार की सुबर नखतपुर गाउं में पुरवांचल एक्सप्रेसवे के पास दबोच लिया। जिसके बाद संबंधित धाराओं में उसका चाल कर दिया गया है। थाना ध्यक्ष राज कुमार यादव ने बताया कि लड़की के पिटा की तहरीर पर पुलिस ने आरोपी युवक के खिलाफ संबंधित धाराओं के तहत मुकदमा दर्ज किया था। लड़की की बरामदगी एवं आरोपी युवक की गिरफतारी के लिए उच्चादिकारी गड़ के निर्देशन में पुलिस टीम गठित की गई थी। गठित पुलिस टीम में शामिल मतेहु पुलिस चौकी प्रभारी भूपेंद्र कुमार निशाथ द्वारा बीति 20 दिसंबर को लड़की को बरामद कर उसके परिजनों को सुपुर्द कर दिय गया था जबकि आरोपी युवग की तलाश की जा रही थी। इसी क्रम में गुरुवार की सुबा नखतपुर गाउं के पास सित पुरवांचल एक्सप्रेसवे से नखतपुर गाउं निवासी आरोपी सूरज सरोज को गिरफतार किया गया। गिरफतार करने वाली पुलिस के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें और कॉमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें